पूरी तरीके से उनकी मांगों के साथ सहमत है हम लोग खुद इस बात को मानते हैं कि एक ही तरीके के काम के लिए दो तरीके के मापड़ उचेत नहीं है अगर आप एक ही तरीके का काम करें उसके लिए दो अलग-अलग वेतर हो और नियोजर सिक्षकों का मामला ये जिस तरीके से बिहार में बड़ी संख्या में सिक्षक सड़क पर हैं ये भी हम लोग लिए चिंता का विशेर और लोगजिन शक्ती पार्टी उनकी मांगों के साथ पूरी तरीके से सहमत है वर उससे ज्यादा चिंता हम लोग इस बात की है कि नियोजर पर आपको सिक्षकों को लेने की जोरत ही क्यों पड़ते हैं जितनी खाली विकेंसी हैं जिसके लिए बजट और डी अलॉकेटेड है उन रिक्पदों को भी भरा जाना चाहिए आप जिलों में चले जाए हम लोग खुद दिशा की बैटक लेते हैं जितने हम रिक्पदों को भी भरा जाना पर अगर उसी को भरा जाएगा तो ये नियोजर के माद्यम से सिक्षकों को हम लोगो लेने की जुरूत ही नहीं पड़ेगी तो तमाम तरीके की ऐसी चीजे हैं और इससे पहले कि अब इसके सवाल उठाएं मैं इस बात को बहुत प्रमुक्त से बोलता हूं कि ये विश्वास मुझे हमारे मुख्यमंत्री जी नहीं दिया है कि अब हम लोग बिहार में दूसरी लंबी चलान लगा सकते हैं पिछले 15 सालों में एक मजबूत नीव हमारे मुख्यमंत्री जी ने हम लोगो को तयार करके दिया है और अगर आगर आप समक्ष इन सारी बातों को रखों किसके शेकर में हम लोगो क्या-क्या सुधार करने की जुरत है उसको मैं सरकार के समक्ष रखों आज से 15 सार पहले अगर मैं बात करता कि वहार कुदेश का सबसे विक्सेत राज़ बनाना है नमबर वान बनाना तो संबर भी नहीं होता हास्यास पर लगना पर यह कहीं न कहीं न कहीं हमारे मुक्ष मंद्री जी ने ही हम लोगो को तयार करकर दी है कि अब हम लोग जो बाकी क चीजे रहे गए यह बाकी के जो सुधार है उसको चनित करकर आइडेंटिफाइ करकर मैं सरकार के समझ रखू मानने है मुक्ष मंद्री जी के समझ रखू और 2020 के चुनाओं के बाद परिनामों के बाद कहीं कोई संदे नहीं है पुना एंडिया की सरकार बनेगी हमारे आज कि मुख्यमंत्री पुना प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेगे और उस सोथ Common Minimum Program के तहर तो लोग's जनशक्ती पार्टी अपने गोशना पत्र को अड़न को प्रमुकता से सरकार की एजिंटे में हम लोग उसको लागू करवाएंगी इस बीश में कमन मिन inevitable beना नहीं पाक्य चर्चा होगी और जिन शक्ति पार्टी का हम लोगा जो गोशना पद्र है उसको भी हम लोग सरकार के समझ प्रमुक्ता से रखेंगे इसी कृम में क्योंकि 2022 नवी साल भी है। लोग जिन शक्ति पार्टी उसको लेकर भी पूरी तरीके से तैयारी कर दिया हम लोग 234-43। आप लोगो काम करना है अगर वो चाहते हैं कि वो लोग जन्शक्ति पार्टी के प्रत्याशी बने पहला 25,000 की सदस्ता उस विधान सभा में 25,000 की सदस्ते जाकर उनको बनाने होंगे बूत कमीटी उनको प्रदे संसद्य बोट के सामने रखनी होंगी और तीसरा और सबसे मैं कोपोन विशेट उस विधान सभा का घोशना पत्र लोग जन्शक्ति पार्टी 14 अप्रल को तो हम लोग उनको गोशना पत्र प्रदेश बर का पार्टी के द्वारा रिलीज किया ही जाएगा पर जिस विधान सभा में लोग जन्शक्ति पार्टी चुनाओ रड़ेगी उस वही घोशनाफत्र हम लोग रिलीज करेंगे उसमें जितने कह भूद वाइस हैं। माँन लिजए एकृदान सभा में अगर 200 बूद हैं तो पहले भूद की क्या समस्या, दूसरे की क्या, दस्वे की क्या, सब्सक्राइब नाओ और प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट